हेलो प्यारे दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज हम बात करेंगे रोगाणु या फिर जिसे germs भी कहा जाता है। हम इसके बारे में पूरा डिटेल जानेंगे और जो भी इससे रिलेटेड डाउट होते हैं उसको क्लियर करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। सबसे पहले देखते हैं कि आखिरकार germs होते क्या हैं। यहाँ पे आप देखिए कि पृथ्वी में बहुत सारे सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं जो हमारे लिए लाभदायक भी होते हैं और हानिकारक भी होते हैं। जैसे कि कई bacteria जो होते हैं वे हमारे लिए लाभदायक होते हैं और बहुत सारे जो हमारे उपयोगी कार्य हैं उसको करने में मदद करते हैं। उसी प्रकार यहाँ पे कई ऐसे सूक्ष्म जीव हैं जो हमारे लिए हानिकारक हो सकते हैं और इन्हीं सूक्ष्म जीवों को हम रोगाणु या फिर germs कहते हैं, जो कि हमारे लिए हानिकारक हो या फिर हम कह सकते हैं कि जो रोगाणु या फिर सूक्ष्म जीव हमारे शरीर में बीमारी उत्पन्न करें या फिर संक्रमण पैदा करें, वे germs कहलाते हैं। यदि हम यहाँ पे germs को विभाजित करें या फिर उन्हें क्लासीफाई करें तो हम यहाँ पे मेनली चार प्रकार से इन्हें विभाजित कर सकते हैं। पहला है bacteria, दूसरा है virus, थर्ड है कवक और फोर्थ है परजीवी या फिर parasites. देखें यहाँ पे bacteria में यदि देखें तो कई ऐसे bacteria हैं जो हमारे लिए फ़ायदेमंद होते हैं, जैसे कि फर्मेंटेशन की क्रिया में bacteria हमारे लिए लाभदायक होता है। उसी प्रकार ये कई bacteria और होते हैं जो हमें केवल हानि ही पहुंचाते हैं। फॉर एग्जांपल आप साल्मोनेला को ले सकते हैं जो भोजन में पॉइजनिंग उत्पन्न कर सकता है। उसी प्रकार यहाँ पे virus को देख सकते हैं जो दूसरा प्रकार है germs का। तो यहाँ पे जो virus है राइनो virus, वो हमें सर्दी, हमारे शरीर में सर्दी उत्पन्न कर सकता है। कवक में यदि आप एग्जाम्पल के तौर पे देखो, देखें तो ट्रिकोफाइटोन जो कि एथलीट फुट का कारण बन सकता है। उसी प्रकार कई parasites भी हैं जो हमारे लिए हानिकारक होते हैं। तो चलिए आप देखते हैं कि जो रोगाणु है या फिर जो germs है वो फैलते कैसे हैं। तो यहाँ पे यदि आपके घर में कहीं भी अत्यधिक गर्मी हो या फिर नमी हो, वैसे सरफेस में ये रोगाणु और जो कवक है वो उत्पन्न हो जाते हैं। ये आप देखेंगे कि गर्मियों के दिन में ज़्यादा ही हमारा जो खाना है यदि हम खुला छोड़ दें तो वो ख़राब हो जाता है। क्यों? क्योंकि गर्मी में जो सूक्ष्म जीव होते हैं, रोगाणु होते हैं, वो जल्दी से अपना जो मल्टीप्लिकेशन है, अपना जो, जो अपनी क्षमता है बढ़ने की अपनी वंश को, वो बहुत ही जल्दी ये गर्मी में कर सकते हैं। इसीलिए खाना बहुत ही जल्दी गर्मियों के दिनों में ख़राब हो जाता है, क्योंकि ये germs की खासियत है कि ये गर्मी और नमी, नमी में बहुत ही जल्दी विकास कर सकते हैं। परंतु यहाँ पे जो virus हमारा है, जो germs है, वो भी ये इनमें एक अलग ही खासियत है। ये बॉडी के बाहर अपना जो अपना प्रजाति या फिर अपना जो वंश है वो आगे नहीं बढ़ा सकते। हमेशा ये अपने होस्ट सेल में ही जाकर अपना जो वृद्धि है, अपना जो वंश है वो आगे बढ़। अब चलिए देखते हैं कि घर में रोगाणु या फिर germs कहाँ-कहाँ हो सकते हैं या फिर उनके सोर्स या स्रोत कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे देखिए संक्रमित भोजन और पानी, ये पहला जो है यहाँ पे यदि आपका भोजन संक्रमित हो या फिर जो पानी आप पीते हैं उसमें पहले से ही ये जो rogjanak उपस्थित हो तो ये यहाँ से फैल सकते हैं, ये उनका स्रोत हो सकता है। दूसरा है यहाँ पे नियमित रूप से छुई जाने वाली सतह, जैसे कि दरवाजे के हत्थे, नल, टेलीविज़न के रिमोट और टेलीफोन। आप देखते हैं कि बाहर से आते हैं और कईयों का आदत होता है कि वो हाथ नहीं धोते और वो दूसरी चीज़ों को, अपने घरों की जो चीज़ें हैं उन्हें छूने लग जाते हैं। इसी दौरान जो germs हैं वो उनमें पहुंच जाते हैं और वो वहाँ पर ही रहते हैं। तो ये इनका दूसरा स्रोत हो सकता है, ज़्यादा छुई जाने वाली वस्तुओं घर में। यहाँ थर्ड है सफाई और कचरे के क्षेत्र, जैसे कि डस्टबिन और यहाँ पे आपका टॉयलेट हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे गंदी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा होती हैं, कचरा होता है मेनली कहें तो। और यहाँ पे जो सूक्ष्म जीव हैं, जो रोगाणु हैं, वो बहुत ही जल्दी अपना विकास कर पाते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट देखें तो घरेलू कचरा, जैसे कि डस्टबिन या फिर आपका यहीं कहीं पे ख़राब भोजन पड़ा हुआ है जिसमें वो पहले से जो सूक्ष्म जीव हैं वो उत्पन्न हैं और कई दिन तक आप उन्हें रख दें तो इसमें और वहाँ पे जो germs हैं वो बढ़ सकते हैं। यहाँ पे रुमाल, ज़्यादा रुमाल आप यूज करते हैं उनमें भी germs बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। सफाई की वस्तुएं जैसे सफाई के कपड़े, स्पंज और गंदे टूथब्रश। पालतू जानवर और दूसरे जानवर जैसे कि घर में चूहे, मक्खियाँ, ये भी क्या करती हैं, जो रोगाणु हैं उनको फैलाने का कार्य करती हैं, तो ये भी इनका स्रोत हो सकता है। अब चलिए देखते हैं कि रोगाणु जो है या फिर germs जो होते हैं वे शरीर में कैसे प्रवेश करते हैं। यहाँ पे देखिए हम तो जो germs हैं, रोगाणु है, शरीर में बहुत ही प्रकार से आसानी से आपके शरीर में प्रवेश कर सकते हैं, जैसे कि दूषित भोजन से खाए खाए जा सकते हैं। मतलब कि यदि आपका जो खाना है वो दूषित हो गया है, उसमें यदि कोई germs है वो तो वो खाने के साथ आपकी जो बॉडी में प्रवेश कर सकता है। दूसरा है यहाँ नाक और मुंह के माध्यम से सांस लेते समय हवा में जो मौजूद रोगाणु होते हैं वे फेफड़ों में प्रवेश कर सकते हैं। यदि आपकी स्किन या फिर त्वचा पे कोई रोगाणु है तो ये चोट या घाव जो जिसे उपचारित नहीं किया गया है उसके माध्यम से भी बॉडी के अंदर ये प्रवेश कर सकते हैं। यहाँ पे इंजेक्शन या फिर शल्य चिकित्सा जिसे कि यहाँ पे सर्जरी कहा जाता है उसके द्वारा भी आपके शरीर में ये प्रवेश कर सकते हैं।
कोई जानवर या फिर कोई कीड़ा हो, यदि वो आपको काट दे तो वे जो germs हैं यदि उनमें हैं तो वे रक्त प्रवाह में आपके दाखिल हो सकते हैं, पहुंच सकते हैं। तो यहाँ पे हम देखें कि जो germs हैं वो बहुत ईज़िली आपके शरीर के अंदर जा सकते हैं, जो कि बहुत ही हानिकारक है। तो दोस्तों आज का ये इतना ही था। हमने जाना कि germs क्या होते हैं और इनके जो साधारण स्रोत कौन-कौन से हैं, रोगाणु शरीर में कैसे प्रवेश करते हैं। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you for watching.